हाई एवरिवन आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ कि आइब्रो कैसे करते हैं तो ठीक से ध्यान से देखेगा और मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर किजिएगा यह जो point है यहां से एक दम straight ठीक है स्टेट करने के बाद फिर ऐसे धीरे धीरे हमें एक mound बनाना है ठीक है यहां से अब देखो यहां इस लाइन के नीचे के जो भी आपके है ना यह पूरी जाएगी अब देखो यह यह टीक है यह हो गया, यह point ठीक है, यह arch होगा और यहां से फिर यहां आपको नीचे उतरना है, देखो ठीक है नीचे उतरने, अब इस line के जो नीचे के जो hair है, वो हमें से जालना है, safe हो गया, उसके बाद धीरे-धीरे हमको एक और उपर जाके, एक particular एक shape देखे करना है, राइट, ऐस हमें यहां से भी same करना है, यह arch होगा, और यहां से नीचे उतरना है, राइट, अब मेरा धागा जो है, वैसे ही thread में चलाओंगी, अब देखो यह हलका सा हमें straight करना है, पर यहां से यह mount जाएगा, यह उपर में जाएगा, ठीक, राइट, और यहां से यह देखो arch, यह थो राइट, अब देखोई में कैसे धागा परती है, ठीक है, straight हो गया, ठीक है, यहां से हलका सा है, कि अब देखो लाइटाओ, कुबूपरा जाएटा, लाइटा-टार धॉर राइटा केज़् सैवले से तट बत्य, जाब देखोईिश यहां से अन्यूँटा जाएटा कIM हा बत्शिया, आर देखोटारा, जाएटा कि अपया, यहां इस जाएटा के मावी सैवलैंगी, अल- झाल झाल यह भी कटिंग बहुत अच्छे चाहिए देखो एकदम स्टेट इसको ऐसे सेफ के लिए हमेशा हमें ऐसे करके सेफ ली जलना देखो मैं हेर कट यह मैंने यहां पर फिंगर लगाया और अब क्या हो गया यह फिंगर लगाने से मैं सेफ हो गई मतलब हैर इसके नीचे के कटेंगे राइट तो इसको फिर ऐसे करके यूँ काटना है अभी देखिए फरक आगया सेम इसको मिलाना है वैसे ही मैंने इधर भी करना है फिंगर हमें लगाना है सेफ्टी के लिए कट कर देना स्ट्रेट ठीक है अब सीधा हो गया और यहां से जो है यह दिखिए यह कट कर दिया एक लाइन आगे यह भी यहां से यह पीछ यह सारे हैर हमें रिमूव करना है राइट ट्रेट से निकालें यह दोनों सेम होना चाहिए तो इसके लिए कैसे करना हमें देखो फ्रेड को इसको लो और यह ठीक है ठीक है अले यहां से स्टार्ट करो यह पूरी लाइन स्ट्रेट थोड़ा थोड़ा हमें ऊपर के तरब जाना है जैसे हम लोग सीडिया चटते हैं कि नहीं लेटेगे लेटेगे आतुम कि लेटशे को tu द respectfully कर साहिए विवर हमें लेटेओेगे लेटेगे लेटेगे दो लगे भाइब है में बहुत अच्छी की में ने ऐसे बनाओगे बहुत अच्छी बहुत सी लगाई टिक है तो नेक्स क्लास में तुम बनाओगे आई बरो ठीक है